जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि सर्दियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, तो जैसे ही सर्दियों का सीज़न स्टार्ट हुआ है, कुछ डिफरेंट खाने खाने का दिल चाहता है, गर्म चीज़ें पीने का, खाने का दिल चाहता है और गले भी ख़राब हो रहे हैं बच्चों के और बड़ों के भी। तो इसके लिए सबसे स्पेशल रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chicken corn soup की रेसिपी। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी chicken corn soup की ऑथेंटिक रेसिपी। ये झटपट बन के तैयार हो जाता है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। आज मैं आपके साथ वो सारी टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँगी जो कि एक कमर्शियल लेवल पे chicken corn soup बनाने के लिए इस्तेमाल होती है, जिससे कि आपका सूप बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। अगर आप चाह रहे हैं कि आप बाज़ार जैसा मज़ेदार सूप झटपट घर पे बना लें तो ये रेसिपी बहुत ही ईजी रेसिपी है और इससे बहुत अच्छा सूप आपका बन के तैयार होता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है तीन लीटर पानी और तीन लीटर पानी के अंदर मैंने तीन से चार जवे लहसुन के शामिल किए हैं और उसके साथ मैंने इसके अंदर शामिल किए हैं दो हरी मिर्चें। यहाँ पर चिकन मैंने लिया है हाफ़ के जी जो कि मैंने विद बोन लिया है और जब पानी बॉईल हो गया था तो फिर मैंने इसके अंदर चिकन शामिल किया है। चिकन जब हमारा अच्छी तरह से बॉईल हो जाएगा तो इसके ऊपर थोड़ी सी झाग बन रही होती है। इस झाग को हमें इसके ऊपर से हटा लेना है और अपने चिकन को अच्छी तरह से पका लेना है ताकि इसकी यखनी बन के तैयार हो जाए। जितने भी आपको बाज़ार से सूप्स मिलते हैं उसके अंदर यखनी नहीं इस्तेमाल होती, चिकन पाउडर इस्तेमाल होता है जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है क्योंकि उसमें नमक की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पर मैंने इसके अंदर शामिल की है दो Chicken cube और अगर आप लोगों के पास Chicken cube नहीं है तो आप टू टीस्पून इसके अंदर चिकन पाउडर भी शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग चाहें तो चिकन स्टॉक भी यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो वेजिटेबल स्टॉक भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों से ही सूप का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर हमारा सूप के जो यखनी है वो बहुत अच्छी तरह से बनकर तैयार हो चुकी थी। तो हम लोग में से सेपरेट कर लेंगे जितना भी चिकन और जो चीज़ें हमने डाली थी वो स्ट्रेनर की मदद से अलहदा कर लेंगे और यखनी को सेपरेट रहने देंगे। जो हम लोगों ने यहाँ इसमें से चिकन रिमूव किया है उसमें से बोन्स को अलहदा कर लेंगे और इसका रेशा बना लेंगे। यहाँ पर हम लोगों ने रेशा बनाने के लिए कुंडी और डंडे का इस्तेमाल किया है। इसको हल्के हाथ से पीसते हुए हम इसका रेशा बना लेंगे। अगर आप हाथ से रेशा बनाते हैं तो वो बहुत अच्छा नहीं बनता। आप अगर कुंडी डंडे की मदद से रेशा बनाएंगे तो वो बहुत अच्छा रेशा बन के तैयार हो जाता है। यहाँ पर मैंने थोड़े से पीसेस बोनलेस चिकन के भी शामिल किए थे जिससे कि ये थोड़ा सा चिकन की क्वांटिटी आपको ज़्यादा लग रही है। ये मैंने चिकन जब बनकर तैयार हो चुका है हम इसको सेपरेट बॉल के अंदर निकाल लेंगे। ये रेशे हमारे बहुत अच्छे चिकन के बनकर तैयार हो चुके हैं और जो हमारी यखनी तैयार हुई हुई है इसके अंदर हम शामिल करेंगे बाकी के ऐसे मसाले जिससे कि हमारा सूप बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। सबसे पहले हम इसके अंदर शामिल करेंगे सफ़ेद काली मिर्च। सफ़ेद काली मिर्च हमें यहाँ पे हाफ़ टी स्पून या वन टीस्पून चाहिए होगी। मैंने इसे थोड़ी सी ज़्यादा डाली है क्योंकि बच्चों के गले भी ख़राब हो रहे थे और मेरा भी गला ख़राब था, तो उसके लिए हमने थोड़ी सी ज़्यादा डाली, मगर आप इसके अंदर सिर्फ वन टीस्पून या हाफ़ टी स्पून डाल सकते हैं।
उसके अलावा इसके अंदर मैंने शामिल किया है एक चम्मच चीनी, दो चम्मच सिरका, दो चम्मच हमने इसके अंदर Soya sauce डाला है और दो चम्मच ही हम लोगों ने इसमें Chilli sauce डाला है। तीनों सॉसेस को हमने टू टू टेबल स्पून डाला है और उसके अलावा चीनी हमने एक चम्मच डाली थी। यहाँ पर हम लोग इसके अंदर Chicken शामिल कर देंगे, जो Chicken हम लोगों ने बॉईल करके रखा हुआ था, जिसका रेशा बनाया हुआ था। क्योंकि ये chicken corn soup है तो chicken corn soup के लिए आपको कॉर्न्स भी चाहिए होंगे। आप चाहें तो फ्रेश कॉर्न्स भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे शामिल किए हैं फ्रोज़न कॉर्न्स और फ्रोज़न कॉर्न्स मैंने यहाँ पे शामिल किए हैं one cup. One cup frozen corns को मैंने चॉप कर लिया था और चॉप अगर आप कर लेते हैं तो बहुत अच्छा आपका जो फ्लेवर है वो इन्फ्यूज़ हो जाता है सूप के अंदर। यहाँ पर हम लोग शामिल करेंगे कॉर्नफ्लावर और कॉर्नफ्लावर यहाँ पर हम लोगों ने लिया था पाँच टेबल स्पून, हम लोगों ने फाइव टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर लिया था, जिसको हम पानी के अंदर मिक्स करके इसके अंदर शामिल कर लेंगे। आप चाहें तो इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं अपनी डिज़ायर कंसिस्टेंसी को देखते हुए। अगर आप लोगों को थोड़ा सा और कम लगे तो थोड़ा सा और भी इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा बहुत ज़बरदस्त सा chicken corn soup बन के तैयार हो चुका था और सबसे लास्ट का जो इसका स्टेप था, जो कि एक मेजर स्टेप है, जिससे कि आपका सूप मज़े का भी बनता है और ख़ूबसूरत भी दिखता है। तो इसके अंदर हम शामिल करेंगे ज़रदा रंग। ज़रदा रंग जो है वो इसको बहुत अच्छा सा कलर देगा। जितने भी आप बाज़ार के सूप्स देखते हैं तो chicken corn soup का कलर थोड़ा सा येलोइश टोन में होता है, जिससे कि वो खूबसूरत भी लगता है और पीने में भी मज़े का लगता है। इसे आपको बहुत ज़्यादा नहीं शामिल करना, बहुत थोड़ा सा chicken corn soup में आपको येलो कलर ऐड करना है। कोई सा भी फूड कलर आप ऐड कर सकते हैं, लिक्विड भी यूज़ कर सकते हैं और पाउडर वाला भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मुझे थोड़ा सा कम लगा था तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा और ज़्यादा रंग शामिल कर दिया था। उसके बाद हम लोग इसके अंदर शामिल करेंगे अंडे। अंडों की सफ़ेदियाँ हम सिर्फ इसके अंदर शामिल कर रहे हैं, आप चाहें तो आप होल एग भी शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने तीन अंडों की सफ़ेदियाँ इसके अंदर शामिल कर दी थी और जब तक ये थोड़ा सा पक नहीं जाते आपको इसको हिलाना नहीं है, क्योंकि आप इसे अगर फ़ौरन से हिलाएंगे तो ये बहुत बारीक बारीक इसके स्लैंट्स बन जाएंगे। थोड़ा सा मोटा और चंकी अंडा अच्छा लगता है सूप के अंदर। तो इसको हम अच्छी तरह से हिला लेंगे जब ये पक जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अंडा भी बहुत खूबसूरत लग रहा है इसके अंदर। आप चाहें तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं और आप चाहें तो इसके अंदर उबला हुआ अंडा भी शामिल कर सकते हैं। सबसे लास्ट में हम लोग इसके अंदर शामिल करेंगे हरी प्याज। हरी प्याज से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सूप के अंदर, एक क्रंची सा टेक्सचर आता है। इसके बाद आप अपना सूप सर्व कर सकते हैं क्रैकर्स के साथ। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियोस की अपडेट्स आपके साथ शेयर करती रहूँ। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।